बच्चों, पिछली कक्षा में हमने जाना कि धर्म क्या है। हमने कुछ प्रसिद्ध समाजशास्त्रियों के द्वारा दी गई धर्म की परिभाषा को पढ़ा और समझा। जैसा कि पिछली कक्षा में मैंने आपसे कहा था कि आने वाले समय में मैं आपको धर्म की विशेषताओं और उनके लक्षणों के बारे में बताऊंगी। तो आज हम धर्म की विशेषताओं की चर्चा करेंगे और धर्म की सर्वप्रथम विशेषता है अति मानवीय शक्ति में विश्वास। यह विश्वास किया जाता है कि संसार में कोई ऐसी अलौकिक शक्ति है जो कि मानव से उच्च एवं श्रेष्ठ है। यही बात मैंने पिछली कक्षा में भी आपको दोहराई थी कि धर्म एक ऐसी शक्ति है जिसे मानव ने स्वयं से परे बहुत उच्च माना है। अब इसकी दूसरी विशेषता है पवित्रता की भावना। धर्म की ये विशेषता होती है कि उससे संबंधित सभी वस्तुओं, प्रतीकों, क्रियाओं व पुस्तकों आदि को पवित्र माना जाता है। अब अगर उदाहरण देना चाहें तो आप लोग अगर मेरे समक्ष होते तो मैं पूरा विश्वास है मुझे कि आप ज़रूर इसका उदाहरण देते, पर चूँकि आप मेरे समक्ष नहीं हैं तो मैं ही आपको एक उदाहरण देती हूँ। जैसे भारतीय संस्कृति में हिंदू धर्म में गीता को एक पवित्र धर्म माना जाता है। और इसी संदर्भ में जब हम धर्म की क्रियाओं की पुस्तकों की बात कर रहे हैं तो दुर्खीम के मत को उल्लेखित करना उचित होगा कि यही कारण है कि दुर्खीम कहते हैं कि धर्म पवित्रता और अपवित्रता में भेद करता है। अब हम धर्म की तीसरी विशेषता पर आते हैं, धार्मिक क्रियाएं। प्रत्येक धर्म में अनेक प्रकार की क्रियाएं की जाती हैं, जैसे कर्मकांड, पूजा, प्रार्थना, बलि, यज्ञ। अब फिर क्योंकि हम सभी भारत में रहते हैं, भारतीय संस्कृति को भली भांति जानते हैं, तो मैं उसका ही आपको एक उदाहरण देती हूँ कि हमारे यहाँ वेदों का पठन पाठन कर, करते हैं और साथ में कर्मकांड, ईश्वर आराधना करना, उसके अलग-अलग माध्यम हैं हमारे, और अलग-अलग संस्कारों के द्वारा, अलग-अलग पूजा विधियों के द्वारा, यज्ञ के द्वारा हम ईश्वर की आराधना करते हैं। इस संबंध में समाजशास्त्री जॉनसन ने धार्मिक क्रियाओं की कुछ विशेषताएं बताई हैं। पहली विशेषता उन्होंने क्या बताई कि धार्मिक कृत्य किसी लक्ष्य प्राप्ति का एक साधन है, स्वाभाविक है।
मानव वृत्ति सदैव से ही किसी न किसी लक्ष्य को साधने की मानसिकता रखती है। अब वो लक्ष्य भौतिक साधनों से भी संबंधित हो सकता है और अभौतिक साधनों से भी संबंधित हो सकता है। जैसा कि आपने अपनी प्रथम वर्ष की कक्षा में पढ़ा था, किस चीज़ को? आश्रम व्यवस्था को, वर्ण व्यवस्था को। तो आश्रम व्यवस्था में आपने इस बात को भली भांति पढ़ा था कि आश्रम व्यवस्था का जो केंद्र बिंदु है वो पुरुषार्थ की पूर्ति है। और भारतीय जीवन में जो अंतिम और सबसे मुख्य पुरुषार्थ है वो क्या है? मोक्ष प्राप्ति। तो यहाँ मैं उल्लेखित करना उचित समझती हूँ कि जैसा कि जॉनसन ने कहा कि धार्मिक कृत्य किसी न किसी लक्ष्य प्राप्ति का एक साधन है, तो हिंदू जीवन में, वैदिक संस्कृति में मोक्ष प्राप्ति जीवन का अंतोद्गत्वा लक्ष्य मानी गई है। संभवतः उस अंतोद्गत्वा लक्ष्य की प्राप्ति के लिए भी हम धार्मिक कृत्य करते हैं। अब दूसरा जॉनसन ने जो विशेषता बताई, धार्मिक क्रियाओं में पवित्र पदार्थों को प्रयोग में लिया जाता है। अब ये तो मुझे समझाने की आवश्यकता नहीं है, ये अपने आप स्पष्ट है कि हम किसी भी अपवित्र वस्तु का प्रयोग अपने धार्मिक क्रिया कर्मों का जो हम करते हैं, कलाप करते हैं, उसमें हम उसको प्रयुक्त नहीं करते। अब तीसरी विशेषता जो जॉनसन ने बताई, वो ये कहते हैं कि ये क्रियाएं कुछ आनंद देने वाली होती हैं। बिल्कुल बिल्कुल आ, उन्होंने ये बात उचित कही कि आप खुद महसूस करते होंगे, स्वयं महसूस करते होंगे कि कई कृतियाँ, जो क्रियाएं हैं, धार्मिक क्रियाएं हैं, उनको करने के बाद हमें एक सुखानुभूति होती है और यही कारण है कि बहुत लोग ईश्वर आराधना में स्वयं को संलग्न करते चले जाते हैं। फिर जॉनसन ने धार्मिक जो क्रियाएं हैं उनकी चौथी विशेषता बताई है कि ये क्रियाएं प्राय एक लंबे समय से एक ही प्रकार से संपन्न की जाती हैं। पांचवी विशेषता उन्होंने बताई, ये क्रियाएं नैतिक क्रियाओं से अलग होती हैं। और जिस विशेषता का उन्होंने उल्लेख किया, जिसके संबंध में अभी-अभी मैंने आपको बताया था, वो क्या था? इनका संबंध मोक्ष प्राप्ति से होता है। बच्चों, मोक्ष प्राप्ति की बात सिर्फ हिंदू जीवन में नहीं की गई है। ऐसा मेरा विश्वास है कि अलग-अलग शब्दों के माध्यम से अलग-अलग अवधारणाओं का प्रयोग करके, पर अमूमन हर धर्म के का जो अंतोद्गतवा लक्ष्य है वो मोक्ष प्राप्ति ही है। और उस मोक्ष प्राप्ति को प्राप्त करने के हर धर्म में अलग-अलग साधन हैं, परंतु हर धर्म का लक्ष्य अंतोद्गतवा एक ही है, उसको प्राप्त करने के साधन अलग-अलग हो सकते हैं। अब हम धर्म की अगली विशेषता पर आते हैं, भावनात्मक संबंध। धर्म हमारी भावनाओं से संबंधित होता है।
व्यक्ति उस अलौकिक शक्ति से डरता है और उसे प्रसन्न करके अपना हित साधने के लिए श्रद्धा व भक्ति के साथ आराधना व अर्चना करता है। ठीक है, विश्वास करती हूँ ये तो आपको समझ में आ ही गया होगा। और अब इसकी दूसरी विशेषता एक और कौन सी है, वो है तर्क का अभाव। धर्म की ये सर्वप्रमुख विशेषताओं में से एक है कि यहाँ तर्क का कोई स्थान नहीं है। यह तो सिर्फ विश्वास और भावनाओं पर आधारित होती है और विज्ञान भी इस विषय में कुछ नहीं कर सकता। अब हम धर्म की अंतिम विशेषता जो आज हम यहाँ उल्लेखित कर रहे हैं वो क्या है, पूजा व प्रार्थना। धर्म की एक विशेषता यह भी है कि इसमें उस अलौकिक शक्ति की प्रसन्नता के लिए अथवा उसके कोप से बचने के लिए पूजा, अर्चना, आराधना, व्रत और उपवास आदि अवश्य किए जाते हैं। बच्चों, मैंने इससे पूर्व की कक्षा में आपको लेखित किया था कि सोशल एंथ्रोपोलॉजी के पेपर में सामाजिक मानव शास्त्र का जो आपका प्रश्न पत्र है उसमें आप आदिम समाज में धर्म एवं जादू को पढ़ेंगे। परंतु धर्म एवं जादू को आदिम समाज में किस प्रकार से स्वीकार किया जाता है ये जानने से पहले आपके लिए जानना बेहद आवश्यक है कि धर्म और जादू होता क्या है, उसके तत्व कौन से हैं, किस प्रकार के धर्म हैं, धर्म की उत्पत्ति के कौन-कौन से सिद्धांत हैं। जब तक आप इस बात को नहीं जानेंगे आप ये नहीं समझ पाएंगे कि आदिम संस्कृति में किस प्रकार धर्म को स्वीकृत रूप दिया गया है। और यही कारण है कि मैं निरंतर आपको ये बताने का प्रयास कर रही हूँ कि धर्म क्या है, उसकी विशेषताएं क्या हैं। अब चलिए हम एक चरण और आगे बढ़ते हैं और धर्म की उत्पत्ति के आज हम दो सिद्धांतों की चर्चा करते हैं और आने वाले समय में हम और सिद्धांतों के बारे में भी बात करेंगे। तो धर्म की उत्पत्ति का पहला सिद्धांत है आत्मवाद या जीववाद का। आत्मवाद या जीववाद का सिद्धांत एडवर्ड टायलर ने दिया। उन्होंने ये कहा कि धर्म आध्यात्मिक शक्ति में विश्वास है। उन्होंने धर्म के विकास को का सीरीज वाइज क्रम से बांधने का प्रयास किया, स्टेप वाइज स्टेप जिसे कहेंगे। वे कहते हैं आत्मा की धारणा ही आदि मनुष्य से लेकर सभ्य मनुष्य तक धर्म के दर्शन का आधार है। ठीक है, अब आगे बढ़े हम। यही विचारधारा प्रसिद्ध समाजशास्त्री हर्बर्ट स्पेंसर ने भी रखी। उन्होंने इस मत का समर्थन किया। किस मत का? कि आत्मा की धारणा ही आदिम मनुष्य से लेकर सब मनुष्यों तक के धर्म के दर्शन का आधार है। टायलर ने आत्मवित्ता आत्मवाद की दो व्रत रूपों में विभाजित करने का प्रयास किया। पहला उन्होंने कहा कि मनुष्य की आत्मा का अस्तित्व मृत्यु अथवा शरीर के नष्ट होने के पश्चात भी बना रहता है। अब देखिए, ये बात तो भारतीय संस्कृति भी कहती है कि शरीर समाप्त हो सकता है परंतु आत्मा समाप्त नहीं होती। फिर टायलर कहते हैं दूसरा कि यह कि मनुष्यों की आत्माओं के अतिरिक्त शक्तिशाली देवी देवताओं की आत्माएँ होती हैं जो अमर हैं और सांसारिक घटनाओं को व मानव जीवन को नियंत्रित एवं निर्देशित करती हैं। इसी कारण लोग इन आत्माओं से डरते हैं अथवा इनमें श्रद्धा भक्ति रखते हैं। टायलर ने जब आत्मवाद का सिद्धांत विस्तृत रूप से व्याख्यातित किया तो उन्होंने इसके कुछ तत्वों का भी उल्लेख किया। वो तत्व कौन-कौन से थे? वे कहते हैं कि आत्मवाद की अवधारणा अपने आप में धर्म नहीं है, यह तो एक आदर्श प्रारूप है जिसके द्वारा धर्म के उद्विकास का अध्ययन किया जा सकता है। अब देखिए, उन्होंने आरंभ में ही धर्म के उद्विकास की बात कही है जो मैंने अभी आपसे चर्चा की थी। वो ये भी कहते हैं आत्मवाद या जीववाद का सिद्धांत जीवात्मा की अवधारणा है। जीवात्मा वह है जो जीवित व्यक्तियों के शरीर में निवास करती है और मृत्यु के बाद शरीर नष्ट हो जाने के बाद वह जीवात्मा बनी रहती है। समझ गए आप कि वो क्या कहते हैं कि जीवात्मा की अवधारणा क्या है? जो जीवित वो सदैव व्याप्त है। जीवात्मा क्या है? सदैव व्याप्त है। जब तक व्यक्ति जीवित है उसके शरीर में निवास करती है और उसकी मृत्यु के पश्चात जब उसका शरीर नष्ट हो जाता है तब भी वह जीवात्मा बनी रहती है। दूसरी क्या है? प्रेतात्मा होती है। ये विचार किसका है? टायलर का है। टायलर कहते हैं प्रेतात्मा देवी देवताओं की तरह शक्तिशाली होती है, अतः जीववाद अपने पूर्ण विकसित रूप से प्रेतात्मा और जीवात्मा के प्रति विश्वास प्रकट करता है और उन्हें नियंत्रण में लाने के लिए हमें के लिए जो उपासना का वो स्वरूप धारण करता है। अब आगे हम बढ़ते हैं। वो क्या कहते हैं कि जीववाद का एक प्रमुख तत्व क्या है? प्रेतात्मा और जीवात्मा अलौकिक शक्ति के रूप हैं और उन्हें पेड़ पौधे पत्थर पूजा आदि सभी पदार्थों में देखा जाता है। वो जीवात जीववाद के एक तत्व के बारे में और बात करते हैं। टायलर कहते हैं मनुष्य प्रकृति के साथ होने वाले संघर्ष में प्रेतात्मा और जीवात्मा की उपासना या जादू द्वारा वशीभूत करके जीवन में सुरक्षित रहना चाहता है। मैं विश्वास करती हूँ कि आपको ये बात समझ में आई होगी। अब हम एक कदम और आगे बढ़ते हैं और हम धर्म की उत्पत्ति के दूसरे सिद्धांत को जानने का प्रयास करते हैं। और वो सिद्धांत कौन सा है?
मानववाद का सिद्धांत, जिसे जीवात्मावाद और गुप्त शक्ति सिद्धांत भी कहा जाता है। जीवात्मावाद का सिद्धांत जीववाद सिद्धांत की प्रतिक्रिया स्वरूप आया। देखिए, जीववाद का सिद्धांत तो आप समझ गए कि उसका मूल केंद्र बिंदु क्या है कि आत्मा अजर अमर है, शरीर के नष्ट होने के पश्चात भी वो अपना अस्तित्व कायम रखती है। अब ये जो है मानववाद का सिद्धांत, ये जीववाद या आत्मवाद के सिद्धांत के प्रतिक्रिया स्वरूप आया। ये उन समाजशास्त्रियों के द्वारा दिया गया, मानव शास्त्रियों के द्वारा दिया गया जो टाइलर से असहमत थे। उन्होंने अपने अध्ययन के आधार पे जीवात्मावाद के सिद्धांत को रखा। जीवात्मावाद वह है जिसमें व्यक्ति निर्जीव वस्तुओं की उपासना करता है और ये स्वीकार करता है कि इन निर्जीव और अचेतन वस्तुओं में अंतर्निहित शक्ति है। इसी कारण इसे गुप्त शक्ति भी कहते हैं। अब जो पहला सिद्धांत था, कौन सा सिद्धांत? आत्मवाद का सिद्धांत। वो सिद्धांत किसने दिया था? एडवर्ड टाइलर ने। अब जीवात्मा सिद्धांत के समर्थक कौन रहे? प्रमुखता मैक्स मूलर। उन्होंने कहा, प्रत्येक वस्तु में चाहे वह जड़ हो या चेतन, एक जीवित सत्ता है जो कि अलौकिक है और उसे प्रसन्न रखना लाभदायक रहता है। इसी अलौकिक सत्ता की आराधना ही धर्म का सबसे प्रारंभिक रूप था। ठीक है, अब हम यहाँ पर जीवात्मावाद के प्रमुख तत्वों को भी जानेंगे, लेकिन उससे पहले जब हम जीवात्मावाद की बात कर रहे हैं तो मैं एक उदाहरण देना चाहूँगी, क्योंकि हमें इसको समझने के बाद भारतीय जनजातियों में किस प्रकार धर्म का स्वरूप व्याप्त है वो पढ़ना है। तो इससे जुड़ा हुआ मैं आपको एक उदाहरण देती हूँ कि भारतीय जनजातियों में प्रसिद्ध मानवशास्त्री रहे हैं मजुमदार। उन्होंने कहा है कि माना माना एक अवधारणा दी गई है, माना की शक्तियों का उन्होंने उल्लेख किया है जो हो, बोंगा, उरिंडा की अवधारणा तथा एस और बकुआ की अवधारणा के साथ जुड़ी हुई हैं। अवधारणा भी मेरिट के अनुसार माना सिद्धांत के अंतर्गत ही आती हैं। ठीक है, अब जीवात्मावाद के प्रमुख तत्व कौन से हैं? पहला, मानक या देवक शारीरिक शक्ति नहीं है, ये आध्यात्मिक चेतन, अवैयक्तिक और अव्यक्तिगत शक्ति है। ये प्रत्येक वस्तु में निवास करती है। ये शक्ति मनुष्य और प्रकृति से ऊपर है।
दूसरा प्रमुख तत्व कौन सा है? देवक या माना आध्यात्मिक शक्ति है और इसका विकेंद्रित रूप अन्य वस्तु में देखने को मिलता है। तीसरा तत्व क्या है? माना या देवक की शक्ति अच्छी या अनिष्ट दोनों प्रकार की हो सकती है। ये जन कल्याणी, कल्याणकारी और विध्वंसकारी दोनों ही रूप धारण कर सकती है। एक प्रमुख तत्व और कौन सा है? माना। ये माना क्या है? मानावाद, ठीक है ना। तो माना शक्ति विभिन्न पदार्थों में भिन्न भिन्न रूपों और आकारों में पाई जाती है। कहीं यह खेत में उत्पादन बढ़ाने वाली होती है और कहीं शत्रु को हानि पहुंचाने वाली। बच्चों, जब तक आप ये नहीं समझेंगे, क्या नहीं समझेंगे? आत्मावाद, मानववाद और आगे पढ़ने वाले जो सिद्धांत हैं, प्रकृतिवाद का सिद्धांत, प्राण जीववाद का सिद्धांत, प्रकार्यवाद का सिद्धांत, जब तक आप इन सिद्धांतों को नहीं समझेंगे तब तक आपको ये समझने में परेशानी होगी कि आदिम जो संस्कृति है, जो आदिम समाज है, वहाँ धर्म को किस रूप में स्वीकृति प्रदान की गई। तो आपको अभी मैंने दो सिद्धांत समझाए, आत्मवाद का सिद्धांत जो स्पष्ट रूप से कहता है कि आत्मा सदैव जीवित रहती है, व्यक्ति का शरीर समाप्त हो जाता है परंतु आत्मा बनी रहती है, और प्रेतात्मा और जीवात्मा अलौकिक शक्ति रूप के रूप में पेड़ पौधे पत्थर सभी में व्याप्त होती है। वहीं इसकी प्रतिक्रिया स्वरूप जीवात्मावाद या मानववाद आया है, जो कि ये ये कहता है कि मानववाद या देवक शारीरिक शक्ति नहीं है, ये आध्यात्मिक चेतन और अव्यक्तिक शक्ति है जो कि प्रत्येक वस्तु में निवास करती है। मैं समझती हूँ कि जो कुछ मैंने आपको समझाने का प्रयास किया है किसी अंश तक आपको समझ में आएगा। अब कितना समझ में आया है ये तो आपकी प्रतिक्रिया प्राप्त होने के बाद ही मैं जान पाऊँगी। पुनः दोहराती हूँ, अपनी हर कक्षा में दोहराती हूँ, आपको जो समझ में नहीं आया है आप कमेंट बॉक्स में डालिए अपनी क्वेरी को, अपने प्रश्नों को, और जहाँ तक संभव हो सकेगा मैं आपके प्रश्नों का उत्तर देने का प्रयास करूँगी। आने वाले समय में हम धर्म की उत्पत्ति के तीन प्रमुख सिद्धांतों के बारे में जानेंगे। वो कौन-कौन से हैं? पहला प्रकृतिवाद का सिद्धांत, फिर प्राग जीववाद का सिद्धांत और अंत में प्रकार्यवाद का सिद्धांत। तत्पश्चात हम जादू के बारे में जानेंगे। धन्यवाद।